उस तरफ फुटबॉल किस परधा चल रही है और हम फुटबॉल के मैदान में विकास किस परधा कर रहे हैं। मुझे एसास है कि मैच कतर में हो रहा है लेकि उत्सा और उमंग यहां भी कम नहीं है। और साथियों जब फुटबॉल के मैदान में हूँ और फुटबॉल भीवर चारों तरफ है तो क्यों न हम फुटबॉल की परिभाशा में ही बात करें। फुटबॉल का ही उदान दे के बात करें। हम सब को मालू है कि फुटबॉल में अगर कोई खेल भावना के विरूत स्पॉर्ट्समेन स्पिरिट के खिराब अगर कोई भी वहवर करता है तो उसे रेड कार दिखाकर बाहर कर दिया जाता है। इसी तरह पिछले आठ बर्षों में हमने नौर्थ इसके विकास से जुड़ी अनेक रुकावटों को रेड कार दिखा दिया है। ब्रस्टाचार, भेदभाव, भाई भती जाबाद, हिंसा, प्रोजेक्टों को लटकाना, भटकाना, बोट बेंक की राजनीती को बाहार करने के लिए हम इमानदारी से प्रयास कर रहे हैं। लेकिन आप भी जानते हैं, देश भी जानता है, इन बुराईयों की बिमारियों की जड़े बहुत गहरी है। इसलिए हम सब को मिल करके उसे हटा करके ही रहना है। हमें विकास के कारियों को ज्यादा रप्तार देने और ज्यादा प्रभाव साली बनाने में प्रयासों का अच्छा परणाम भी नजर आ रहा है। यही नहीं स्पॉर्ट्स को लेकर भी केंद्र सरकार आज एक नई एप्रोच के साथ आगे बढ़ रही है। इसका लाब नौर्थ इस्ट को हुआ है। नौर्थ इस्ट के मेरे नौजवानों को हमारी बेटे बेटियों को हुआ है। देश की पहली स्पॉर्ट्स उनिवर्सिटी।